Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे वो हमेशा अन्याय के खिलाफ खड़ी होती है, गांधी जी अहिंसा के खिलाफ खड़े हुए थे, हमें भाई भतीजावाद के खिलाफ खड़ा होना चाहिए, मैं बुराई के खिलाफ खड़ा हो रहा हूँ। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस जिनमें हम किसी चीज़ के या इंसान के खिलाफ खड़े होने के बारे में बात करते हैं, इनको English में बोलने के लिए हम take a stand against something और समवन का यूज़ करते हैं, जिसका मतलब होता है किसी चीज़ के या इंसान के खिलाफ खड़ा होना। आपने हिंदी में भी कई लोगों को बोलते हुए सुना होगा किसी चीज़ के या इंसान के खिलाफ स्टैंड लेना। चलिए इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का रूल देखते हैं। इसके रूल में सबसे पहले सब्जेक्ट आता है, सब्जेक्ट के बाद सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग हेल्पिंग वर्ब आती है, इसके बाद टेक अ स्टैंड अगेंस्ट आता है और लास्ट में नाउन या प्रोनाउन में से कोई एक आता है जिसमें हम उसको मेंशन करते हैं जिसके खिलाफ खड़े होने के बारे में हम अपने सेंटेंस में बात कर रहे हैं। अगर किसी का नाम ले रहे हैं तो नाउन आएगा और अगर नाम नहीं ले रहे हैं तो प्रोनाउन आएगा, जैसे कि me, you, him, her, us, them, it. यहाँ पर ये जो टेक है ये as a main verb use होता है जो कि सब्जेक्ट और टेंस के अकॉर्डिंग चेंज भी हो सकता है, जैसे कि टेक्स, टुक, टेकन, टेकिंग। चलिए अब कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। वो हमेशा अन्याय के खिलाफ खड़ी होती है। She always takes a stand against injustice. She always takes a stand against injustice. Gandhi ji अहिंसा के खिलाफ खड़े हुए थे। Gandhi ji had taken a stand against violence. Gandhi ji had taken a stand against violence. हमें भाई भतीजावाद के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। We should take a stand against nepotism. We should take a stand against nepotism. मैं बुराई के खिलाफ खड़ा हो रहा हूँ। I am taking a stand against evil. I am taking a stand against evil. सब उस नेता के खिलाफ खड़े हुए। Everybody took a stand against that politician. Everybody took a stand against that politician. तुम इसके खिलाफ खड़े क्यों नहीं होते? Why don't you take a stand against it? Why don't you take a stand against it? क्या वो गलत के खिलाफ खड़ी हुई? Did she take a stand against the wrong? Did she take a stand against the wrong? अब एक सेंटेंस आपके लिए, हमें भ्रष्ट लोगों के खिलाफ खड़ा होना चाहिए। इसको हम English में कैसे बोलेंगे ये आप मुझे कमेंट्स में बताइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो और आपने इससे कुछ सीखा हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। चलिए अब हम मिलेंगे जल्दी ही एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।